हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं टेक्निकल सब्जेक्ट्स। दोस्तों आज हम unboxing करने वाले हैं mi beard trimmer की। और ये जो है ना, मतलब लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा ही यूज़फुल होने वाला है। और मैं बहुत दिनों से गाइस वीडियोस नहीं डाल रहा था, उसका भी एक रीज़न है, लास्ट में आपको वो भी बताऊंगा। और अपने चैनल पे हो गए पूरे वन लाख थर्टी थाउजेंड व्यूज़ और मैं होप करता हूँ गाइस आप इतनी ही जल्दी हमारे सब्सक्राइबर्स भी करवा दोगे। तो गाइस आप वीडियो, आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड subscribe कीजिए। और मैं आपको दिखाता
देख ही सकते हो गाइस अपने चैनल पे हो गए वन लाख थर्टी थाउजेंड व्यूज़ और यार आप जल्दी ही इसे करवा दो सब्सक्राइबर में चेंज और व्यूज़ हम कुछ और ही ज़्यादा लाएंगे। सो गाइस इसके लिए आपका सपोर्ट।
आपका सपोर्ट ज़्यादा ज़रूरी है, तो सपोर्ट कीजिए गाइस अपने चैनल को। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस ये है mi beard trimmer ipx7 washable body के साथ में आने वाला और इसके साथ आपको मिल जाते हैं 14 लेंथ सेटिंग्स, जिससे आप मतलब आपके बाल कट कर सकते हो। और मैंने भी इसी पर्पस की मदद से लिया है और मैं आज unboxing करने वाला हूँ छोटे चाकू से। <laughs> और चलिए करते हैं। और आप सोचो ये जो बाजू में जो खिलौना है उसका नाम क्या होगा, क्या विनोद होगा? <laughs> सोच सकते हो यार, मैं मजाक कर रहा हूँ। मतलब यार अभी देखो कमेंट बॉक्स में आप कोई भी वीडियो देख के खोल के देखोगे ना, सभी जगह विनोद ज़्यादा दिखा हुआ आता है। तो फटाफट से विनोद को छोड़ो साइड पे और मजाक किए बिना खोलते हैं इसको कटर से ही। और देखते हैं आखिर बॉक्स के अंदर हमको क्या-क्या चीज़ें मिलती है साथ में। और मतलब mi beard trimmer जो ये जो इसके साथ में जो चीज़ें आती है ना गाइज, मतलब, अ, और कोई प्राइस रेंज में मतलब इतने ग्यारह, ग्यारह सौ बारह सौ के प्राइस रेंज के अंदर कोई और ट्रिमर नहीं देता। और अभी एक नया ट्रिमर भी लॉन्च हुआ है एम आई का ही, तो वो भी मैं एम आई ट्रिमर सी ऐसा कुछ नाम है उसका, तो उसको भी हम अनबॉक्स करके मैं दिखाऊंगा। और मतलब इसके साथ हम कंपेयर करेंगे ये वाले ट्रिमर को। और इस तरफ है बी, मतलब ये ट्रिमर है, ओके। एक तरफ कॉम था, मेरे को लगा वही कॉम वही ट्रिमर है, ओके। तो अभी मैं पहले ट्रिमर को जो ओके पॉलीथीन में से हटा के दिखाता हूँ एक मिनट आपको। तो कुछ इस तरह का है गाइस अपना ट्रिमर। और मतलब ये, ये आ, इसकी जो बॉडी है ना, ये मेटल बॉडी है। और इसको मैं अभी साइड पे रखता हूँ और आपको दिखाता हूँ पहले और बॉक्स कंटेंट्स, मतलब ये बॉक्स के अंदर और, और क्या चीज़ें मिलती है।
और इसके अंदर हमको मिल जाता है एक छोटा सा कॉम और उसके साथ ही में हमको मिलेगा एक पाउच। और पाउच भी के ऊपर क्या है, इसका क्वालिटी कैसा है वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। और इसके अंदर कितनी चीज़ें आएंगी और इसके अंदर से और क्या है भाई, और केबल है और इसके अंदर और कुछ है शायद। हाँ, अंदर से एक और ब्रश निकला है छोटा सा, मतलब उसको क्लीनिंग करने के लिए। तो अब मतलब डायरेक्टली आ जाते हैं कंटेंट के ऊपर। ओके गाइज, मैं अभी बॉक्स को साइड में रखता हूँ और बॉक्स के अंदर गाइज आपको मिल जाते हैं कुछ इतने कंटेंट। और ये है एम आई की पाउच, मतलब उसकी ब्रांडिंग वाले, और इसको इसके आप कैरी कर सकते हैं अंदर पाउच के अंदर। और पाउच में कितनी चीज़ें आएगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और ये कुछ इस तरह की क्वालिटी का है, मैं आपको जूम करके भी दिखा दे रहा हूँ। और कुछ एक ब्रश मिल जाता है, इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, मतलब बेकार नहीं है। और इतनी प्राइस रेंज के अंदर आपको मिलती है प्रीमियम क्वालिटी। ये है यूज़र मैनुअल जिसको कोई पढ़ता नहीं, और ये है एक कोम बड़ा वाला जिससे आप बाल इजीली कट कर सकते हो और उसी के लिए है। वैसे कोई मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर ऊपर जितना बॉक्स पे लिखा है उतना मैं आपको समझा दूंगा। और इसके साथ आ जाए एक चार्जर, जो मतलब सारे ट्रिमर्स को चार्ज करने में यूज़ होता है, उसी तरह का एक चार्जर आता है। और ये है अपना ट्रिमर, मतलब आप देख सकते हो इस, इसकी ग्लॉसी बॉडी फिनिशिंग है। और मतलब ये, ये है ना, एक बारी में क्लिक करते ही चालू नहीं होगा, ये कुछ इस तरह से लाइट इंडिकेट करता है। और इसके अंदर थ्री इंडिकेटर लाइट है, वो बैटरी वाली। और ये चलता है पूरे 19 मिनट तक, मतलब कॉर्डलेसली आप वायर लगा के भी इसको यूज़ कर सकते हो। और ये I P X seven certified है, मैंने आपको पहले ही ब-, बोला था और अभी भी दिखा रहा हूँ। ओके, ये थोड़ा कैमरा में गाइस इस बारी फोकस करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, तो नेवर माइंड। और इसको ऑन करने के लिए आपको इसको थ्री सेकेंड प्रेस करके रखना पड़ेगा और उसके बाद जाके ये ऑन होता है, बाकी ये ऑन नहीं होता। अगर आपको ये कैमरा में नहीं दिख रहा तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। ओके, कॉम बॉम हटाने के बाद मैं पूरे ब्लेड निकाल के भी आपको दिखाऊंगा लास्ट में। ओके, और ये जो कॉम है बहुत ही इजीली निकल जाता है, आपको कुछ थोड़ा सा ही प्रेशर देना है, ज़्यादा नहीं करना। देखो अभी आपको शायद क्लियरली दिख रहा होगा कि ये ऑन है। और थ्री सेकेंड दबाने के बाद इसको वापस से लॉक करने के लिए भी आपको इसको थ्री सेकेंड होल्ड करके रखना पड़ेगा, फिर आपकी लाइट इंडिकेट होगी और उसके बाद आपको पता चल जाएगी ये जो ट्रिमर है वो लॉक हो चुका है। और मतलब इसके साथ आपको 14 एम एम लेंथ सेटिंग मिलती है जो और कई ट्रिमर में नहीं मिलती। वो बहुत ही बढ़िया चीज़ है और मतलब इतने सस्ते ट्रिमर में नहीं मिलता कोई भी। और अगर आप लेना चाहते हैं तो मैं आपको लिंक्स नीचे दे दूँगा सारे, आप जाके बाई कर सकते हो। और गाइज़ अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो गाइज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड subscribe कर दीजिए, क्योंकि यार वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा ही मेहनत लगती है।
और अभी मैं आपको इसको भी हटा के दिखाई देता हूँ गाइस। तो इधर ओपन लिखा हुआ है, आपको क्लियरली दिख रहा होगा। मैं आपको एक एक चीज़ आराम से दिखाऊंगा, आपको लेना है तो आपको पूरी तरह से पता चल जाएगा। और इसकी जो बॉडी है वो एल्यूमिनियम एलॉय की बनी हुई है और ये बहुत ही लाइट वेट है। हाँ, थोड़ा हैवी है, लाइट वेट मतलब आपको ऐसा बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं लगेगा, अच्छा है। और इसको खोलने के लिए कुछ इस तरह से आपको ओपन लिखा है, उस तरफ थोड़ा प्रेशर करोगे ये ओपन हो जाएंगी। और इसके साथ कोई छेड़छाड़ ना करे इसलिए इसके अंदर एलन की बोल्ट्स भी लगे हुए हैं, किसे ओपन ना कर सके। अभी आपको दिख रहा होगा कि इसकी मोटर रनिंग है या मतलब ये जो ट्रिमर है वो चल रहा है, आपको क्लियरली दिख रहा है। और पता नहीं क्यों बार-बार फोकस करने में थोड़ा सा कैमरा में मिस्टेक हो रही है। और ये आप हाथ से नहीं करें तो अच्छा है, और ये रुकता नहीं है हाथ से आप करोगे तो। और ये है 14 एम एम लेंथ सेटिंग्स, जो मतलब इसका जो डायलर है ना वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। और ये जो M I B A trimmer है उसको री डॉट विनर है 2020 का, और ये डिज़ाइन अवार्ड भी मिला है M I B A trimmer को। और ये जो है ना, ये जो ब्लेड्स आई है इसके साथ ये है सेल्फ शार्पिंग शार्पनिंग ब्लेड। मतलब इसके होता क्या है इसमें कि आप जैसे जैसे इसको यूज़ करोगे ना वैसे वैसे ये शार्प होगी। और ये एकदम अच्छी चीज़ है, मतलब इतने सस्ते ट्रिमर में ऐसा मैंने कहीं पे देखा भी नहीं है। तो इसे रखो साइड पे। अभी मैं लगा तो इसके अंदर बड़ा कॉम भी आपको लगा के दिखा दिया, ये भी आप लगा सकते हो। और अभी मैं जो इसका छोटा वाला कॉम है उसको मैं फिर से अटैच कर देता हूँ। और इसको कुछ इस तरह से यूज़ करना होता है। देखो ये सेटिंग जैसे जैसे आप इस डायलर को घुमाओगे ना वैसे वैसे वो थोड़ा थोड़ा करके ऊंचा मतलब ऊपर की तरफ जाएगा और उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको कितनी चाहिए, कितना छोटा करना है आपके बालों को। और इस इसके लिए आपको ये जो डायलर है वो मिलता है। और इसकी जो डायलर की फिनिशिंग है वो आगे के ऊपर की तरफ है एल्यूमिनियम और नीचे की तरफ है प्लास्टिक। मतलब जो डायलर गोर होता है ना वो नीचे की तरफ से है प्लास्टिक और ऊपर की तरफ से एल्यूमिनियम फिनिश के साथ आता है। और ये जो कोम है वो लगाना और रिमूव करना बहुत ही ईजी है, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। कुछ इस तरह से आपको इसको लगा देना है और ये लग जाता है। और ये बड़ा वाला कॉम भी मैंने आपको लगा के दिखा दिया है। और कुछ इसी तरह का है M I beard trimmer का बड़ा वाला कॉम। तो भाई मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो पाउच है उसके अंदर ये जो ट्रिमर है वो तो आता है, उसके साथ बड़ा वाला कॉम थोड़ा जल्दी से जा नहीं रहा। मैंने इस वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड भी किया है क्योंकि ये बहुत ही आ, मतलब 2-3 मिनट का वीडियो हो गया था, मेरे से अंदर घुस ही नहीं रहा था ये बड़ा वाला कॉम। और आप ले लेके जा सकते हो नो डाउट, बट और ये जो बड़ा वाला कॉम है ना, उसकी ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, छोटे वाले की पड़ेगी। तो मतलब इस तरह से पाउच के अंदर लेके जा सकते हो और पाउच की क्वालिटी भी गाइस अच्छी है। और मैं आपको इसका वाटर प्रूफिंग टेस्ट भी करके दिखाई देता हूँ। और ये हम आ चुके हैं वॉश बेसिन के पास और मैंने इसको पूरा पानी के अंदर रख दिया और ये ऑन है पूरी तरह से और इसको कुछ भी नहीं हो रहा गाइस, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं हो रहा है इसको गाइस। और मतलब ये I P X seven certified है, इसलिए इसको कुछ भी नहीं होगा। और जो नया वाला लॉन्च हुआ है ना, वो भी I P X seven certified है और वो तो वो ट्रिमर भी अच्छा है। तो गाइस वीडियो को एंड।
गाइस आपको kaisi lagi mi beard trimmer की unboxing? और गाइस हम जो है ना अपना चैनल को और ग्रो करेंगे। और अगर आपको अभी तक video अच्छे लगे हो तो video को like share and subscribe कीजिए। और तो और गाइस अपने चैनल पे one lakh thirty thousand views complete हो गए हैं, तो मैं होप करता हूँ कि गाइस आप इतने सब्सक्राइबर जल्दी से करवा दोगे। और uh, मिलता हूँ एक और next video में। और अगर आप चाहो तो मेरे को बहुत सारे लोग पूछ रहे थे गाइस एयरफोन्स पे एक अलग से डेडिकेटेड video बना दो या गेमिंग एयरफोन्स के ऊपर, तो मैं बना रहा हूँ और बनते ही मैं वो भी video डाल दूंगा। तो मिलते हैं next video में, तब तक के लिए till then keep watching, bye.